बिस्मिल्ला रिमान रिरहीम शुरू करती हूँ अल्ला के नाम से जो बड़ा महरबान और नया तरहम करने वाला है अस्सलाम अलेकुम विवार्स अमीद करती हूँ आप सब खारियस से होंगे और दुआ करती हूँ आप जहां रहें खोश रहें अबाद रहें आज हम बना रहे हैं बहुत जबरदस इस्टू या आप लोग इसको प्यास गोश भी के सकते हैं तो चलिए गाइस हम इसको बनाने स्टार्ट करते हैं मैंने आदा किलो गोश लिया है और यह है आदा किलो प्यास मैंने इसको कट कर लिया है लस्तन अदुरक का पेस्ट है वन वन टीस्पून, हल्दी आफ टीस्पून, दो तेज़ पात लिये हैं नमक वन टीस्पून, कुटी मेच टू टीस्पून, धन्या पॉडर वन टीस्पून, डाल चीनी, लॉंगे, इलाइची, ये साबुत मिर्चे लिये मैंने तो चलिए गाईज, इसको बनाने स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले मैंने अदब काप ऑईल गरम करने रख दिया था, कूकर में बना रही हुँ मैं ये, इसमें सबसे पहले हम गरम मसाला एट कर देंगे और गरम मसाला के बाद हम इसमें थोड़ी सी देर इसको फ्राई करने के बाद इसमें प्याज एट कर देंगे तो गाईज, ये देखें, मैंने गरम मसाला सारा एट कर दिया है, और तेज पाद बीस ही में डाल दिया है और अब मैं इसको थोड़ी सीदर फ्राइ करूंगी ताकि ये अच्छे से इसमें से खुश्भू आने लग जाए फिर हम इसमें प्याज एड़ कर देंगे ये देखे गाइस मैं इसमें प्याज एड़ कर रही हूँ और प्यास को जो है हमें light brown करना है तो जब तक हमारी प्यास brown हो रही है आप लोगो मेरे चेनल को सर्सक्राइब कर ले और बैल आइगन को दो बाना ना भूले ताकि आपको मेरी वीडियो बर वाग देखने को मिले और आपको मेरी वीडियो अच्छे लगती है इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में मुझे जरूर बताय करें कि आपको मेरी वीडियो, मेरी रेसिपी कैसी लगती है, ताके मेरी भी होसला अफजाई हो और मैं आपके लिए बहुत ही असान रेसिपियां लेके आ सकूँ हमाई प्यास लाइट ब्राउन हो गई है बस हमें इतनी ही करनी है जादा हमें ब्राउन नहीं करनी है अब मैं इसमें गोश एट कर दूँगी मैंने इसमें गोश एट कर दिया है और गोश एट करने के बाद मैं इसमें लसादर का पेस भी इसी के साथ एड़ कर दूँगी और इनको अच्छे से अभी हम फ्राइ करेंगे देगे मैंने इन दोनों चीजों को डाल दिया है अब हम इसको अच्छे से फ्राइ करेंगे जब तक गोश का कलर नहीं चेंज जाता गाइस यह बहुत ही जबदस बनता है इ हमने निकाल के रखे हुए हैं पहले से यह देखिए और जहें को टीवी मेच और धन्या भी आइट कर दिया है और अब मैस में तोरसा पानी आइट करूंगी ताकि मसाले हमारे जले नहीं जो हम इसको तोड़ी सी देर भूनेंगे तो अब हम तोड़ी सी देर मसालों के साथ गोश को फ्राइ करेंगे अच्छे से जितनी जो हम मसालों को भूनते हैं उतना ही जबदस फ्लेवर हमारे खानों में आता है तो आप भी अच्छी तरह मसालों को भून कर खाना पकाया करें ताकि आपके भी खानों में जायका हो और फ्लेवर बहुत अच्छे से निकल के आ तो आप अपने गोश्ट के हिसाब से पानी आट करिएगा ये देखे गाइस मैंने अच्छे से इनको मिला लिया है और टिमाटर भी नर्म होने लगा है और इनका पानी भी रिलीज हो गया है अब देख सकते हैं और फ्लेम को हमें मेडियम रखना है हाई नहीं रखना है अब मैं इसमें अदर गिलास पानी आड़ कर दूँगी तो ये देखे गाइस मैंने इसमें अदर गिलास पानी आड़ कर दिया है और अब मैं इसको अच्छे से मिला लूँगी ताके पानी के साथ अच्छे से सारी चीज़े मिल जाए और ये देखे हैं मिलाने के बाद आप में कुकर को बन कर दूँगी और मेडियम फ्लेम पर इसको तक्रीबन 10 मिट के लिए पकने के लिए रख दूँगी जब तक CT नहीं बोल जाती ये देखी गाइस मैंने कुकर को बन कर दिया है और फ्लेम देख सकते हैं आप लोग मेडियम रखी हुई है तक्रीबन 10 मिट लगेंगे इसकी CT बोल जाएगी और गोश्ट हमारा गल जाएगा तो गाइस मिलते हैं 10 मिट के बाद मैं आपको दिखाती हूँ ये देखी गाइस 10 मिनिट हो गए थे और मैंने प्रेशर कुकर का डखकन अटा दिया है और आप देख सकते हैं कि हमारा गोश्ट भी गल चुका है अब हमें इसे तो इतना बूनना है कि इसमें जो थोड़ा बहुत पानी नजर आ रहा है ये वो बिलकुल खतम हो जाए तक्रिबाद 10 मिनिट लगेंगे इसको मीडियम फ्लेम पर इसी तरह बूनते हुए हमें ये देख सकते हैं आप लोग मैं किस तरह चलाते हुए ही इसको पका रही हूँ ताके ये नीचे चुपके नहीं और फ्लेम को मेडियम ही रखिएगा आप लोग भी ये देखिए गाइस तक्रिबान पानी इसका खतम हो चुका है और आप हम इसमें हरी मिर्चे एट कर देंगे ताकि हरी मिर्चे भी अच्छे से पक जाएं और हरी मिर्चे डालने के बाद भी हम इसको थोड़ी जब और बूनेंगे यह देखिए गाइस मैंने हरी मिर्चे एड करके अच्छे से इसको मिला दिया है और बहुत ही जबर्दस इसमें से खुच्छबू आ रहे थी आप लोग भी इसको ज़रूर ट्राइ करिएगा और मुझे बताइएगा कि आपको मेरी यह रेसिप्री कैसी लगी यह देखिए गाइस मार्शलास से हमारा सालन बुन चुका है और ऑइल आप देख सकते हैं कि इसमें नजर आने लग गया है और बहुत ही जबर्दस लग रहा है देखने से ही जितना देखने में एच्छे लग रहा है इसके फ्लेवर भी बहुत ही जवर्दस था आप लोग इसको जरूर बनाएगा इस बक्राइट और मुझे बताएगा कि आपको मेरी ये रस्पे कैसी रगी ये देखिए है हमारा सालन जो है बुन चुका है आइल जो है इसमें नजर आने लग गया है अब हम इसमें हरदनिया एड़ कर देंगे और हरदनिया डालने के बाद हम इसको मिला लेंगे अच्छे से और ये देख सकते हैं आप लोग मैंने हरदनिया इसमें एड़ कर दिया है और हरदनिया एड़ करने के बाद इसको मिला देंगे गाईस बहुत ही जबरदस जो है यह बना था यह देखिए मैंने एक प्रीट के लिए इसको कवर लगा दिया है मैं दिखाती हूँ आपको फाइनल लुक यह देखिए गाईस माशाला से हमारे इस्टू का फाइनल लुक कितना जबरदस लग रहा है गाईस यह देखने में इतना अच्छा लग रहा है खाने में यह उससे भी ज़्याद आच्छा था तो आप भी इसको ज़रूर बनाएगा और मुझे बताएगा कि आपको मेरी रेस दिले के आओंगी आपके लिए अलाहाफिस